राजनाला स्मृतिक छत्तीसगढ़ कैडर के 2020 बैच के आईपीएस अफसर हैं। वे मूल रूप से तेलंगाना राज्य के रहने वाले हैं। एनआईटी से बीटेक करने के बाद यूपीएससी एग्जाम क्रैक कर वे आईपीएस अधिकारी बने। उन्होंने छठवें अटेम्प्ट में ऑल इंडिया 466 रैंक के साथ यूपीएससी एग्जाम क्रैक किया और इंडियन पुलिस सर्विस यानी आईपीएस के लिए चुने गए। खास बात यह है कि आईएएस से पहले उन्होंने आईपीएस ही विकल्प के तौर पर भरा था। आईपीएस अफसर बनने से पहले उनका चयन असिस्टेंट कमांडेंट एसएसबी के लिए भी हुआ था। राजनाला स्मृतिक तेलंगाना राज्य के वारंगल के रहने वाले हैं। उनका जन्म वारंगल में 14 मई उन्नीस सौ बानवे को हुआ था। उनके पिता मेहर मोहन राव और मां सरला राव दोनों अधिवक्ता हैं। राजनाला स्मृतिक अपने माता पिता की इकलौती संतान है। उनकी दसवीं तक की शिक्षा वारंगल के सेंट जेवियर स्कूल से पूरी हुई। दसवीं में उनके नब्बे दशमलव पाँच फीसदी अंक आए थे। ग्यारहवीं और बारहवीं की पढ़ाई उन्होंने फिजिक्स, मैथ्स, केमिस्ट्री के साथ हैदराबाद के विजय रत्ना जूनियर कॉलेज से 91.1% मार्क्स के साथ उत्तीर्ण की। बारहवीं के बाद A I triple E exam crack कर उन्होंने एनआईटी वारंगल में एडमिशन लिया और यहां से बायोटेक्नोलॉजी ब्रांच में बीटेक किया। 2013 में वे बीटेक पास आउट हुए। राजनाला स्मृतिक का बीटेक के फाइनल ईयर में campus placement multinational company doctor Reddy's laboratories Hyderabad में हो गया। यहां उन्होंने 2013 से 2017 तक जॉब किया। जॉब करते करते ही उन्होंने यूपीएससी एग्जाम की तैयारी शुरू कर दी। दरअसल वे जब बीटेक कर रहे थे तो उन्हें पश्चिम बंगाल कैडर के एक आईपीएस अफसर से मिलने का अवसर मिला था। उनके कॉलेज के बैचमेट के पिता पश्चिम बंगाल कैडर के आईपीएस अधिकारी थे। इंजीनियरिंग की पढ़ाई के दौरान दोस्त के पिता से मिलकर आईपीएस अधिकारी बनने की प्रेरणा स्मृतिक को मिली। राजनाला स्मृतिक ने प्राइवेट कंपनी में नौकरी के दौरान यूपीएससी एग्जाम की तैयारी शुरू की। 2013 से 2017 तक नौकरी के साथ उन्होंने यूपीएससी के चार अटेम्प्ट दिए, लेकिन सफलता नहीं मिली। इसके बाद साल 2017 में उन्होंने नौकरी से इस्तीफा दे दिया और पूरी तरह खुद को तैयारियों में झोंक दिया। यूपीएससी एग्जाम 2019 में उन्होंने अपने छठवें अटेम्प्ट में ऑल इंडिया 466 रैंक के साथ यूपीएससी एग्जाम क्रैक किया और आईपीएस के लिए चयनित हुए। राजनाला स्मृतिक ने वैकल्पिक विषय के रूप में एंथ्रोपोलॉजी सब्जेक्ट चुना था। उन्होंने आईएएस से पहले आईपीएस का ऑप्शन भरा था। आईपीएस अफसर बनने से पहले यूपीएससी के माध्यम से ही सशस्त्र सीमा बल में असिस्टेंट कमांडेंट के लिए भी उनका चयन हुआ था। असिस्टेंट कमांडेंट की छह महीने तक की ट्रेनिंग भी वे पूरी कर चुके थे। ट्रेनिंग के दौरान ही उनका इंडियन पुलिस सर्विस यानी आईपीएस के लिए चयन हुआ।
उन्होंने 10 अक्टूबर 2020 को इंडियन पुलिस सर्विस ज्वाइन की। सरदार वल्लभ भाई पटेल पुलिस प्रशिक्षण अकादमी से ट्रेनिंग खत्म करने के बाद फील्ड ट्रेनिंग के लिए प्रशिक्षु आईपीएस के तौर पर उनकी नियुक्ति जगदलपुर जिले में हुई। जगदलपुर में वे परपा थाना प्रभारी रहे। जगदलपुर के बाद वे सीएसपी अंबिकापुर बनकर गए। अंबिकापुर के बाद वे दंतेवाड़ा जिले में एडिशनल एसपी नक्सल ऑपरेशन के पद पर पदस्थ हुए। यहां पुलिस अधीक्षक गौरव राय के मार्गदर्शन में तीन नक्सली मुठभेड़ में राजनाला स्मृतिक को सफलता हाथ लगी। एक एनकाउंटर में 12, दूसरे में 6 और तीसरे में 8 नक्सली मारे गए थे। नक्सल ऑपरेशन के दबाव के चलते काफी नक्सलियों ने सरेंडर भी किया और कई गिरफ्तारियां भी हुई। वर्तमान में राजनाला स्मृतिक additional SP Naxal operation Dantewada के पद पर पदस्थ हैं। निजी जीवन की बात करें तो राजनाला स्मृतिक को फोटोग्राफी और रनिंग का बेहद शौक है। उनकी शादी साल 2020 में कृष्णा श्री से हुई है। Bureau report, NPG news.